नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंड-अप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। हमारी पहली खबर दिल्ली से, जामिया हिंसा का एक साल, छात्रों का कैंडल मार्च। Khoj Khabar, जय किसान, रद्द हुआ संसद सत्र, जियो हुआ परेशान। मध्य प्रदेश किसान, हमें फसल बेचने पर लागत के बराबर भी पैसा नहीं मिलता। हमारी चौथी और आखिरी खबर कोरोना अपडेट से, देश में एक करोड़ होने वाली है कोरोना संक्रमितों की संख्या, एक्टिव केस तीन लाख बीस हजार। जामिया मिल्लिया इस्लामिया में पिछले वर्ष हुई हिंसा की घटना के एक वर्ष पूर्व होने पर छात्रों ने मंगलवार 15 दिसंबर को कैंडल मार्च निकाला। दरअसल छात्र कैंडल मार्च के माध्यम से बीते वर्ष जामिया के छात्रों पर हुए क्रूर हमले को याद कर रहे थे। इसी दौरान छात्रों को पुलिस द्वारा जबरन हिरासत में लिया गया और उन्हें दो से तीन घंटे तक पुलिस की गाड़ियों में दिल्ली की सड़कों पर घुमाते रहे। हिरासत में लिए गए छात्रों में छात्र एक्टिविस्ट उमर खालिद की मां को भी हिरासत में ले लिया गया। वह भी इस कैंडल मार्च में शामिल हुई थी। अधिकारियों ने बताया कि मार्च निकाल रहे छात्रों को पुलिस ने रोका। हालांकि पुलिस ने किसी को भी हिरासत में लिए जाने के दावे को खारिज कर रही है। पुलिस उपायुक्त आरपी मीना ने बताया कि कुछ प्रदर्शनकारी कैंडल मार्च निकालने के लिए बाटला हाउस पर एकत्रित हुए। पुलिस दल ने उन्हें वहां से हटाया और कोविड नाइन्टीन दिशा निर्देशों का हवाला देते हुए उनसे अपने अपने घर जाने का अनुरोध किया। किसी को भी पुलिस थाने नहीं ले जाया गया। प्रदर्शन में शामिल छात्रों ने बताया था कि पुलिस ने उन्हें हिरासत में लेकर कई घंटे तक गाड़ियों में घुमाया। हालांकि पुलिस इसे हिरासत में नहीं बता रही। Khoj Khabar के नए एपिसोड में वरिष्ठ पत्रकार Bhasha Singh ने बताया कि Kisan Andolan की वजह से ही मोदी सरकार ने शीत सत्र रद्द किया, कोरोना की वजह से नहीं। उधर जियो के मुकेश अंबानी भी हुए परेशान, लिखा ट्राई को पत्र। तीन कृषि कानूनों के खिलाफ निर्णायक लड़ाई लड़ रहे दिल्ली को घेरे हुए किसानों के खिलाफ चल रहे दुष्प्रचार का पर्दाफाश किया। आइए देखते हैं।
जिस समय देश की राजधानी को 21-22 दिनों से किसानों ने घेर रखा है, चारों तरफ से वे जमा हैं, बॉर्डर पर जमा हैं, अपनी मांगों को सुनाने के लिए संसद द्वारा पारित तीन कानूनों को रद्द किए जाने की मांग को लेकर ठीक उसी समय उनकी मांग को सुनने, के बजाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संसद के सत्र को रद्द कर देते हैं। इसकी आहट, इसका अंदेशा पिछले कुछ समय से था, क्योंकि इस समय जो आड़ ली गई है वह आड़ ली गई है कोरोना की, जबकि पूरा देश इस बात का गवाह है कि जिस समय कोरोना महामारी से देश भीषण रूप से जूझ रहा था, बड़े पैमाने पर मौतें हो रही थीं, उस समय मानसून सत्र संसद का हुआ और उसी सत्र में ये तीनों कानून, कृषि संबंधी कानून पारित करवाए गए। ऐसे में किसानों की मांग से डरकर संसद को ना कराना मोदी सरकार की दूसरे ढंग की तस्वीर बहुत खुलकर देश के सामने रखने के लिए काफी है। यहां हम आपको बता दें कि इस समय, जिस समय हम और आप बात कर रहे हैं, उस समय राजस्थान से किसान दिल्ली के बॉर्डर तक पहुंच चुके हैं और वे भी दिन रात एक ही मांग कर रहे हैं कि मोदी जी हमारी मांगों को सुनिए। लेकिन उधर हमें क्या दिखाई दे रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश की राजधानी में दस्तक देने वाले किसानों की सुनने को तो तैयार नहीं है, लेकिन वे पहुंचते हैं अपने प्रिय राज्य गुजरात। गुजरात में कच्छ में एक रैली को संबोधित करते हुए एक प्रोग्राम में उन्होंने कहा, वही बात दोहराई जो इतने समय से वह और उनकी सरकार के मंत्री कह रहे हैं कि विपक्ष किसानों को भ्रमित कर रहा है, ये कानून उनके फायदे के लिए आए हैं। लेकिन देखिए मोदी जी का कमाल, यह बात जब किसान उनसे करने के लिए देश की राजधानी तक आए हैं, तकरीबन रोज एक किसान शहीद हो रहा है, अपनी जान गंवा रहा है। इन किसानों से वो मुखातिब होने, बात करने, वार्ता करने, कुछ ज्ञान हासिल करने को तैयार नहीं है। वे अपना ही ज्ञान, अपनी ही समझ किसानों के ऊपर लगातार एक ही टोन में बोलने के लिए आतुर हैं। वे कच्छ पहुंचकर बता रहे हैं कि विपक्ष, जिसे वो पहले ही मरा हुआ मान चुके हैं, जिसकी वो सुनने को तैयार नहीं है, उस विपक्ष को जिसके बारे में जब संसद का सत्र नहीं करवा रहे हैं तब उनसे राय लेना तक उचित नहीं समझा कायदे से, उस विपक्ष को किसानों को भ्रमित करने की लायक वह बता रहे हैं। इससे कम से कम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार का ये जो पूरा का पूरा इरादा है कि किसानों की मांग को, या यूं कहें किसी भी जनपक्षधर आंदोलन की मांग को अनसुना करके एक बिल्कुल दूसरे ढंग का लोक से जुदा होता हुआ तंत्र स्थापित करने का, वह स्थापित कर रहे हैं पिछले एक डेढ़ महीने से देश में, देश की राजधानी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। जियो कंपनी है, मोबाइल कंपनी है, जिसके मालिक हैं मुकेश अंबानी। उन्होंने जो ट्राई एसोसिएशन है, जो telecom regulatory authority of India है, उसको एक पत्र लिखा है। इस पत्र में उन्होंने लिखा है कि Kisan Andolan का फायदा, अनइथिकल फायदा उठाते हुए एयरटेल और वोडाफोन जियो के नंबर को अपने में ट्रांसफर करा रहे हैं। यह पत्र पढ़ा जाना चाहिए। इससे पता चलता है कि जो आशंका कॉरपोरेट को थी इस आंदोलन से, वह सच साबित हो रही है। किसानों ने जो खुला ऐलान किया कि अंबानी और अडानी के तमाम प्रोडक्ट्स का, तमाम उत्पादों का विरोध किया जाए। इस प्रदर्शन में जो लोग गए हैं, तमाम जगहों पे जो लोग धरने पे बैठे हैं, बड़े-बड़े बैनर लगे हुए हैं जहां पे बताया गया है कि अंबानी और अडानी समूह के क्या-क्या उत्पाद हैं जिनका बायकॉट होना चाहिए, और वह शुरू हो गया है। रोज लोग सोशल मीडिया पे डाल रहे हैं कि उन्होंने अपना जियो सिम, जियो नंबर इस कंपनी के मोबाइल में तब्दील करा लिया है, जिसे कहते हैं कि नंबर पोर्टेबिलिटी का जो पूरा का पूरा प्रोविज़न, पूरा का पूरा एक अधिकार मिलता है उपभोक्ता को, उसका इस्तेमाल लोगों ने करना शुरू कर दिया है। और निश्चित तौर पर यह बड़े पैमाने पर हो रहा होगा, तभी खुद मुकेश अंबानी को सामने आकर यह बोलना पड़ा, वहां दरवाज़ा खटखटाना पड़ा कि यह सब गलत हो रहा है। और साथ ही साथ आप देखिए जो एसोचैम है, जो उद्योगपतियों की एक संस्था है, एक चैम्बर है, उसने भी पत्र लिखा है, सरकार से आग्रह किया है, किसानों से आग्रह किया है कि जल्दी ही इस मामले का हल निकाला जाए, क्योंकि रोजाना 3000 करोड़ से लेकर 3500 करोड़ तक का नुकसान अर्थव्यवस्था को, तमाम कंपनियों को हो रहा है। इस मीडिया ने अवधारणा बना रखी है कि आत्महत्या करता हुआ किसान तो ठीक है, फटे हाल किसान तो ठीक है, अपनी गरीबी पर दुख व्यक्त करता किसान तो ठीक है, लेकिन एक मजबूत रीढ़ सीधा किया हुआ किसान, एक संपन्न किसान, अपना खाना अपनी शर्तों पे खाने वाला किसान भारतीय मीडिया के इस ग्राफ में फिट नहीं हो रहा है। इस मीडिया को तब परेशानी नहीं होती है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलग-अलग कपड़े, उनके चश्मे, उनके बॉल पेन, उनके परिधान लाखों करोड़ों के बताए जाते हैं। उस समय तो हम गदगद रहते हैं। लेकिन जब यहाँ जो किसान जमा हुआ है, जिसने एक बार भी नहीं कहा कि वह अर्थव्यवस्था से प्रभावित है, वह गरीब है, उसे कोई खैरात चाहिए, कुछ नहीं कहा। यह किसान सिर्फ अपनी मांग लेकर आया है कि जो तीन बिल सरकार ने पारित किए हैं उन्हें वापस करना है। लेकिन इस किसान को एक तरफ सरकार, सरकार के मंत्री भ्रमित बताते हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग से प्रभावित बताते हैं, वामपंथी बताते हैं, सब कुछ बताने को तैयार हैं, जिसका बहुत माकूल जवाब अकाली दल ने दिया है। वही अकाली दल जिनके जो बड़े नेता थे उनको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेल्सन मंडेला कहते थे, आज वो सारे लोग इस Kisan Andolan के साथ हैं। वहां सुखबीर बादल ने कहा कि टुकड़े टुकड़े गैंग तो मोदी सरकार है। ये किसान देश हित के लिए आए हैं, देश को बचाने के लिए आए हैं। लेकिन जो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूं और जो मेरी चिंता है, और ख़ास तौर से जिन मीडिया घरानों या पत्रकारों को बहुत परेशानी हो रही है, उनसे एक दरख्वास्त, एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको लगता है उनके टेंट लग्जरी टेंट हैं, वे पिकनिक मनाने आए हुए हैं, तो मेहरबानी करके आप भी एक दो रात वहाँ पिकनिक मना लीजिए। जाइए तो सही, देखिए तो सही। हालांकि दिक्कत है कि कुछ मीडिया घरानों को देखकर यहाँ पर जो किसान हैं उनकी एंट्री नहीं होने देते हैं, वे नारे लगाते हैं गोदी मीडिया गो बैक। और शायद अब ये आंदोलनों का एक बड़ा हिस्सा बनता जा रहा है, जहां वे सीधे सीधे मीडिया से मुखातिब हैं और वो बोल रहे हैं कि हमें ये वाला मीडिया बिल्कुल नहीं चाहिए।
कृषि से जुड़े नए कानूनों का विरोध करने मध्य प्रदेश और गुजरात से आ रहे किसानों ने हरियाणा के पलवल में मुख्य हाईवे को जाम कर दिया है। किसानों का कहना है कि फसल बेचने के बाद उन्हें उनकी लागत के बराबर भी आमदनी नहीं होती। फसल सरकार द्वारा घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य से कम पर हो रही है। हमें पहले से ही काफ़ी परेशानियां झेलनी पड़ रही थी और अब जब ये कानून आने के बाद तो हम पूरी तरह से बर्बाद हो गए हैं। आइए देखते हैं हरियाणा के पलवल से न्यूज़ क्लिक की यह ग्राउंड रिपोर्ट।
आज साढ़े चौदह सौ रुपए मंडी में गेहूं बिक रहा है और इनका पानी बीस रुपए किलो बिक रहा है। ये हमारे साथ अन्याय नहीं है तो क्या है?
जो अठारह रुपए किलो किसान से लेके उनचास रुपए किलो खुद बेचते हैं या एक सौ बीस रुपए किलो चावल बेचते हैं, क्या इनसे किसान को फायदा हो रहा है या आम जनता को फायदा हो रहा है?
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। अभी हम हरियाणा के पलवल के इलाके में हैं और ये मेन हाईवे है जिसे महाराष्ट्र और गुजरात और मध्य प्रदेश और बुंदेलखंड के इलाके से जो किसान आए हुए हैं, भारत सरकार द्वारा पारित जो तीन कानून थे उनके खिलाफ उन्होंने इस हाईवे को ब्लॉक कर दिया है।
मैंने इस वर्ष खरीफ की फसल में जो उड़द की बोनी की थी उस बोनी में जो लागत आई, लागत के हिसाब से फसल की पैदावार नहीं मिली, क्योंकि वर्षा के अभाव में वर्षा नहीं हुई, अल्प वर्षा में फसल सूख गई। इसलिए पहला पैदावार में जो लागत निकलनी थी वो भी नहीं निकली।
हमने इन साल जो बाजरा की फसल लगाई थी उसमें प्रति एकड़ में साढ़े उन्नीस हजार रुपया लागत के लगे हैं और जब फसल बेची वो साढ़े इक्कीस हजार रुपये की बिकी। और दूसरा जो हमने इसमें अपना जो है श्रम दान है, रोजाना खेत की रखवाली करते हैं, जो आवारा जानवरों से फसल को बचाने के लिए वो हमने इसमें नहीं जोड़ा है। इसके बाद जैसे ही हमारी जो उड़द की फसल करते हैं उसमें फसल बीमा योजना के लिए जब हम खाद खरीदते हैं या वो ऋण लेते हैं तो वहाँ पर हमारे फसल के बीमा लिया जाता है, लेकिन फसल का आते नष्ट होने पर उड़द की फसल तिलहन जो नष्ट हो गई उसका बीमा का कोई पैसा नहीं मिलता है।
सरकारी खरीद होती है जब किसानों के हाथ से फसल बिछ जाती है सस्ते दामों पर। इस वर्ष जो है बाजरा समर्थन मूल्य था इक्कीस सौ पचास रुपये, लेकिन आधे से ज्यादा किसानों, पचहत्तर परसेंट किसानों ने मंडियों में बेचा है, बारह सौ तेरह सौ रुपये कुंटल से अधिक नहीं बेचा है। तो और जब खरीद शुरू हुई तब किसानों से बाजरा <clears throat> बिछ चुका था और जिन किसानों का बाजरा कुछ रह भी गया था वो मंडियों में सोसाइटियों पर रजिस्ट्रेशन पर बिक्री के लिए गए थे तो दस-दस दिन वहां पर ट्रॉलियां खड़ी रहीं और जो व्यापारियों का जो बाजरा जो है सीधे तुलता था। तो ये जो है अनियमितताएं, भ्रष्टाचार, इससे किसानों को कुछ नहीं मिल पाता।
एमपी में जो रहते हैं, हमारे एक डबरा मंडी है जिसको हमारा धान का कटोरा कहा जाता है, वो एमपी की सबसे बड़ी मंडी है। उस जगह पे अगर हमारा धान बिकना स्टार्ट हुआ था, उसका रेट जो गवर्नमेंट का रेट था अठारह सौ साठ रुपए था और हमारी जो खरीद थी वहां पे तेरह सौ रुपए थी, बारह सौ रुपए थी, चौदह सौ बासमती चावल इसको बोला जाता है, जिसमें मार्केट में अगर मॉल में जाते हैं उसका एक सौ साठ रुपए, एक सौ सत्तर रुपए किलो चावल बिकता है। उस चावल, उस धान को हमारे लिए सिर्फ मात्र चौदह सौ, तेरह सौ रुपए का भाव दिया जाता है। अब उसका जो इनका गवर्नमेंट का रेट है वो अठारह सौ साठ रुपए है। इसका अनुमान लगाइए कि ये किसान के साथ छल नहीं है तो क्या है। किसान इसके ऊपर कोई विरोध नहीं करता है। अगर विरोध करते हैं तो ये तानाशाही करते हैं। अगर हम मंडी के गेट पे जाते हैं, अगर कोई चार भाई अगर उसका विरोध करते हैं तो ये उठा के थानों में बंद करवा देते हैं। किसान का मुंह वहीं की वहीं बंद कर दिया जाता है।
ये कहते हैं कि हम साहब किसानों का फायदा करना चाहते हैं, हम फायदे के लिए ये कानून लेके आए हैं, और फिर इन्होंने फायदा करना था तो फिर उसमें बदलाव क्यों कर रहे हैं? नंबर एक।
जो फायदे का था, जब हमें पता है हमारी धान आज पंद्रह सोलह रुपए किलो बिक रही है, उसका चावल ये सौ रुपये सवा सौ रुपये किलो बेचते हैं, क्या इतना मार्जिन उसमें हो जाता है क्या उसमें? हम मैं खुद की फसल बेच के आया हूँ, पंद्रह रुपए किलो, पंद्रह रुपए किलो चावल धान बेची है, उसका चावल बेचेंगे ये एक सौ बीस रुपए किलो, सौ रुपए किलो। आज भी आप मॉल में जाके देख लो, अंबानी मॉल में देख लो, रिलायंस मॉल में देख लो जाके, हमारा गेहूं बिक रहा है पंद्रह सौ रुपये, वहाँ उनचास रुपए उनचास रुपए किलो गेहूं लगा हुआ है मॉल में। और जो कहते हैं साहब किसानों का फायदा हो जाएगा इसके आने से। क्या मजदूरों को, क्या आम जनता को इससे फायदा हो रहा है क्या?
जब हम जो हम खुद जो साधन था, इसलिए हम तो अपने ट्रैक्टर को छः सात दिन तक रखे रहे और लाइन में लगाने के बाद और हमारा बाजरा बिक गया। लेकिन हमारे साथ ही कुछ जो साधन विहीन थे वो ट्रैक्टर लेकर किराए से गए थे और उन्होंने दस दिन ट्रैक्टर खड़ा रहा था। पाँच सौ रुपये पर डे के हिसाब से पाँच हजार रुपये ट्रैक्टर के भाड़े के बन गए। इसलिए उन्होंने मजबूरन जो अपना बाजरा जो तेरह सौ साढ़े तेरह सौ अधिकतम रेट में बेचा।
कोई यहाँ पे मेडिकल की सुविधा नहीं है, कोई यहाँ पे नहाने धोने की सुविधा नहीं है, कोई बिजली की व्यवस्था नहीं है। वो तो हम यहाँ पे आए, यहाँ पे लोकल किसान जो हरियाणा के हैं, हमारे किसान बंधु हैं, वो अपने पंप से हमको लाइट दे रहे हैं, उसका बिल वो खुद पे कर रहे हैं, गवर्नमेंट की कोई व्यवस्था नहीं है। लोकल के लोग हमारा समर्थन कर रहे हैं, यहाँ पे आके लोकल के लोग हमारा समर्थन कर, आज देखेंगे पहले तो एमपी एमपी के थे, फिर उसमें यूपी के भी आ गए, उसमें फिर गुजरात से भी आए। वो कहते हैं मॉडल है गुजरात, हमारा भी मॉडल बन गया, हम गुजरात जैसा बनाएंगे। और भाई गुजरात वाले तो खुद यहाँ पे पलवल में आ गए हैं, वो दिल्ली को घेराव करने के लिए आए, आप किस मॉडल की बात कर रहे हो?
एक जो इंटरेस्टिंग चीज जो हमें यहाँ पे देखने को मिली और समझने को मिली वो ये थी कि इन किसानों को जो लोकल किसान हैं और जो यहाँ पे पलवल और आसपास के इलाकों से हैं वो आकर अपनी रसद दे जा रहे हैं ताकि इनकी इनकी आपूर्ति में कोई कमी ना आ पाए। अगर मैं बताऊं आपको तो उन्होंने यहाँ पे दूध दिया है, उन्होंने यहाँ पे आटा दिया है, उन्होंने यहाँ पे चीनी दिया है, तो एक यूनिटी जो है वो हमें जरूर बनती हुई यहाँ पे दिख रही है। सर, आप यहाँ पे जो प्रदर्शन हो रहा है उस, उसमें अपना समर्थन कैसे दे रहे हैं?
ये सर हम अपना समर्थन हमारे गांव से यहाँ आटा भी, घी के पीपे, लस्सी, दूध वगैरह, फल, सब्जी, ये हमारे नौजवान सारी चीज यहाँ पर लाते हैं और यहाँ वितरित करते हैं जन समुदाय के लिए।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी कि 16 दिसंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के छब्बीस नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से तीन सौ सतासी मरीजों की मौत हुई। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तैंतीस हजार आठ सौ तेरह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में से सात हजार आठ सौ अड़तालीस मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर निन्यानवे लाख बत्तीस हजार पाँच सौ सैंतालीस हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख चौवालीस हजार छियानवे मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में रिकवरी रेट बढ़कर पंचानवे दशमलव दो शून्य फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से अब तक चौरानवे लाख छप्पन हजार चार सौ उनचास मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब कुल एक्टिव मामलों की संख्या घटकर तीन दशमलव तीन चार फीसदी यानी तीन लाख बीस हजार दो रह गई है। ICMR द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक पंद्रह करोड़ छाछठ लाख छियालीस हजार दो सौ अस्सी सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से दस लाख पचासी हजार छह सौ पच्चीस सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। आज के डेली राउंड-अप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।